हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? Polytechnic Pathshala पे एक बार पुनः आपका स्वागत है। जैसा कि लास्ट क्लास में हमने फ्यूल्स देखा, फ्यूल्स के क्लासिफिकेशंस देखे और किसी भी फ्यूल्स का जो क्लोरोफिक वैल्यू था उसको आपने बॉम्ब कैलोरीमीटर के बेसिस पे आइडेंटिफाई किया। यूनिट्स ऑफ जो आपको हमने बताया था कि रेटिंग हम करते हैं, ऑक्टेन नंबर क्या होता है, सीटेन नंबर क्या होता है, ये सारी जो टॉपिक्स थे हमने लास्ट क्लास में कवर किया। और जो पिछला क्लास था उसमें हम Lubricant पढ़ रहे थे। Lubricant में जैसे स्नेहक क्या है, स्नेहक का बेसिकली काम क्या है, हाँ, और आप जो है स्नेहक में ये बताओगे कि जो आपका क्लासिफिकेशन ऑफ Lubricant है उस क्लासिफिकेशन ऑफ Lubricant में आप ये जान पाओगे कि कैसे कैसे किस किस टाइप के Lubricant के क्लासिफिकेशंस या कैटेगरी में उसको बांटा गया है, वर्गीकरण किया गया है। तो आज का हमारा जो ये लेक्चर है वो क्लासिफिकेशन ऑफ Lubricant पे ही आधारित है। तो आइए स्टार्ट करते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ Lubricant. सबसे पहले हम बात करेंगे स्नेहक का वर्गीकरण। तो स्नेहक का वर्गीकरण करने से पहले हम आपको बताएंगे कि जैसे स्नेहक क्या था, तो आपको हमने बताया था कि और दो सतही, माने एक तरीके से हम कह सकते हैं कि दो अगर मेटल हैं, अगर वो आपस में रगड़ कर रही हैं तो उस रगड़ से जो है उसके बीच में कुछ उष्मा उत्पन्न होती है और उष्मा उत्पन्न होने की वजह से वो गर्मी को न सहन करके कर पाता है और वो जो है क्या कर जाता है, ब्रेक कर जाता है, टूट जाता है। तो इसी को जो है माने उसकी एनर्जी को रिड्यूस करने के लिए एक तरीके से माने वो बार बार रगड़ ना करे, वो मशीन के पुर्जों को ठीक तरीके से चलाए, तो आप जो है वहाँ पे आयलिंग करते हैं या फिर Lubricant का यूज करते थे, जिसकी वजह से जिसकी मदद से हम जो है क्या कर सकते हैं, उसके लाइफ को इंक्रीज करते थे। तो अब यहाँ पे जो आपका स्नेहक का वर्गीकरण है उसको हम यहाँ पे देखेंगे। देखिए बोला जा रहा है कि on the basis of their physical states, physical state कहने का मतलब भौतिक अवस्था के आधार पर जो Lubricant है वो आपके क्लासिफाइड किए गए हैं, हाँ, solid lubricant, semi solid lubricant और लिक्विड Lubricant, माने तीन कैटेगरीज में इसको आपने बांट रखा है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे सॉलिड Lubricant में हो जाएगा आपके ग्रेफाइट, फिर हो जाएगा आपका मॉलिब्डेनम और डिसल्फाइड, सोप स्टोन जिसको हम टाल्क बोलते हैं, और क्या है आपका माइक। तो ये जो है आपके कुछ क्लासिफिकेशंस यहाँ पे दिए गए हैं सॉलिड फ्यूल्स के। फिर उसी तरीके से हम नेक्स्ट बात करेंगे आपका सेमी सॉलिड Lubricant, जिसमें आपका आप जाएगा ग्रीस एंड वैसलीन। तो देखिए अर्ध ठोस जो स्नेहक होता है, जैसे ठोस जो स्नेहक है एक तरीके से हम कह सकते हैं सॉलिड में फॉर्म में, उनके जो है जो कुछ टाइप्स हैं वो आपके हो गए ग्रेफाइट, मॉलिब्डेनम और डाइसल्फाइड, साबुन पत्थर, ये इत्यादि। और फिर जो आपका माने कुछ हल्का सॉलिड और हल्का जो है क्या लिक्विड, माने सेमी सॉलिड, पूरी तरीके से सॉलिड नहीं, जैसे ग्रीस आपने देखा हुआ, हम्म लिक्विड पार्ट भी रहता है और जो है वो क्या है, सॉलिड पार्ट में रहता है। तो ये जो है आपका ग्रीस एंड वैसलीन हो जाएगा। फिर लिक्विड लुब्रिकेंट्स में vegetable and animals oil, blended oil और सिंथेटिक्स ऑयल, ये सब जो है आपके क्या हो जाएंगे, लिक्विड लुब्रिकेंट्स में आ जाएंगे। फिर यहाँ पे क्या है आपका काइंड्स ऑफ Lubricant, जो स्नेहक के प्रकार हैं। According to their physical state, natures and utility, lubricants of the following types. Which which types? तो solid lubricant, semi solid lubricant and next one आपके जो पार्ट यहाँ पे बन रहे हैं वो liquid lubricants and synthetic lubricant. अब और यहाँ पे एक है कटिंग फ्लूइड। तो अब इनके बारे में हम जो अभी प्रकार पढ़ रहे थे उन्हीं के बारे में थोड़ा सा डीप में जाके पढ़ेंगे। तो जैसे आपका ठोस जो स्नेहक है उसके बारे में आप कैसे बताओगे, तो देखिए लिखा गया है और ठो माने solid lubricants are used where operating temperature or load is too high and lubricating film can not be जो है क्या बोल सकते हैं हम, can not be obtained by using grease या फिर आर जो है लुब्रिकेटिंग ऑयल। यही जो है आप करते हैं कि अभी जस्ट आपसे बोला गया कि ठोस स्नेहकों का उपयोग किया जाता है जहां ऑपरेटिंग तापमान का भार बहुत अधिक होता है और तेल या फिर हम बोल सकते हैं कि स्नेहक तेल का उपयोग करके हम क्या कर सकते हैं कि जो स्नेहन फिल्म प्राप्त नहीं की जा सकती। आमतौर पर इस्तेमाल किए जाने वाले जो ठोस स्नेहक हैं उसमें आपके ग्रेफाइट हो जाएंगे, मॉलिब्डेनम हो जाएंगे, डाइसल्फाइड हो जाएंगे, साबुन हो जाएंगे, पत्थर और अभ्रक हैं। इस तरह के स्नेहक का उपयोग परमाणु ऊर्जा, देखिए बोला जा रहा है परमाणु ऊर्जा संयंत्रों, हवाई जहाजों, पनडुब्बियों और जो है मिसाइलों में किया जाता है, जो आपके सॉलिड लुब्रिकेंट्स हैं। फिर आपसे यहाँ पे बोला जा रहा है जहां तरल पदार्थ लगभग 400 डिग्री सेल्सियस पर क्या होते हैं, स्थिर नहीं रहते हैं, इन मामलों में निम्नलिखित कारणों से ठोस ईंधन का उपयोग किया जाता है, ठीक ना। तो आपको ये बोला जा रहा है, हमने बोला commonly used solid lubricants are graphite, molybdenum, ये सब उसके एग्जांपल रहे। Such lubricants are used in nuclear power plants में, एरोप्लेन्स में, हाँ, सबमरीन्स में, एंड हमने बोला missiles where liquid do not remains stable at about 400 degree Celsius temperature. तो in this cases solid fuels are जो है हमने क्या बोला used due to the following reasons. वो क्या क्या है, तो आप यहाँ पे देखेंगे कि they are highly stable and positive low reactivity, ठीक ना। फिर यहाँ पे आप बोलेंगे they are soft and fill in the क्या बोल सकते हैं low spot in the surface on क्या moving parts of the machine to form a thin solid films which reduce the frictional resistance. Means that ये नरम होते हैं और एक पतली ठोस फिल्म बनाने के लिए मशीनों के चलते भागों की सतहों पर हम क्या करते हैं, कम एक तरीके से हम बोल सकते हैं धब्बे भरते हैं और फिर आपसे जो घर्षण प्रतिरोध को क्या करता है, कम करता है, मान रिड्यूस करता है। अब यहाँ पे ये बोलेंगे they can be used by mixing with grease or other lubricants. Solid lubricants can be used in क्या बोल सकते हैं ड्राई पाउडर from by क्या बोल सकते हैं, or by mixing with water or oil. माने इसका उपयोग हम ग्रीस या अन्य स्नेहकों के साथ मिलाकर करते हैं। किसका? इसी सॉलिड सॉलिड लुब्रिकेंट्स का। तो और फिर आपको बोला जा रहा है ठोस स्नेहक का उपयोग सूखे पाउडर के रूप में या फिर पानी या फिर तेल के साथ मिलाकर क्या किया जाता है, किया जाता है। अब यहाँ पे जो आपके इस सॉलिड फ्यूल्स में जो आप अभी उसके टाइप्स पढ़ रहे थे, जैसे एक आपने ग्रेफाइट पढ़ा था, तो इस ग्रेफाइट का यूज क्या है, ग्रेफाइट एक तरीके से कार्बन का ही एलोट्रॉप्स है, उसको आप यहाँ पे देखोगे तो ग्रेफाइट इज अ वेरी, हम बोल सकते हैं, हम बोल सकते, देखिए ग्रेफाइट आपने देखा हुआ है, पेंसिल देखा है ना, पेंसिल का जो निब होता है वो कितना माने एक तरीके से स्लिपरी होता है, माने एक तरीके से हम क्या बोल सकते हैं कि सॉपी इन टच, छूने पे, छूने पे जैसे साबुन की तरह लगता है, ठीक ना। तो ये जो बोला जा रहा है graphite is very soapy to touch and non inflammable. अब हम फिर यहां पे बोल रहे हैं कि it is not oxidised in air below 375 degree Celsius. माने ये कहा जा रहा है ग्रेफाइट को छूने पे, उसको टच करने पे आपको साबुन की तरह दिखेगा, और कह रहे हैं कि ये आसानी से ऑक्सीडाइज नहीं होता है एयर में, और वो भी कितने टेम्परेचर पे, 375 डिग्री सेल्सियस पर। अभी हम बोल सकते हैं कि it is most widely used solid lubricant, और इस Lubricant का यूज हम ज्यादातर सॉलिड मटेरियल्स में करते हैं। It is used in internal combustion engine, और इसका यूज हम जो है जो भी आंतरिक दहन इंजन है उनमें करते हैं। और फिर बोला जा रहा है cast irons bring bearing air, आपसे बोला जा रहा है compressors, railway tracks joint and क्या बोल सकते हैं फुट स्टॉपिंग इंडस्ट्रीज में इसके हम यूज करते हैं। किसके? ग्रेफाइट के। It can be used in a powdered form, ये जो है पाउडर फॉर्म और जो है सस्पेंशन, सस्पेंशन कहने का मतलब कि छोटे छोटे पाउडर फॉर्म में, या फिर हम बोल सकते हैं कि कैसा लिक्विड जिसमें जो है आ, आ, किसी चीज को आप डिजॉल्व करो, सस्पेंशन वो होता है जैसे मान लो आपने सैंड ले लिया और वाटर ले लिया, तो अब जो है वो कुछ में कुछ टाइम के बाद जो आपके सैंड होते हैं, जो बालू के पार्ट होते हैं, वो वाटर में धीरे धीरे उसके तली पे जाके बैठ जाते हैं। तो अब जो है यही बोला जा रहा है कि पाउडर फॉर्म और जो है सस्पेंशन फॉर्म। अब आपसे बोला जा रहा है व्हेन ग्रेफाइट इज डिस्पर्स्ड, क्या dispersed in oil, it is called oil deg which is very useful in internal combustion engine. और फिर बोला जा रहा है if graphite is dispersed in water it is called, जिसको हम बोलते हैं एक्वाडॉक। और graphite can also be mixed with जो है क्या ग्रीस टू फॉर्म, हम क्या बोल सकते हैं graphite grease which are used in higher temperature पे इसका हम यूज करते हैं, जो आप यहाँ पे बना के इसका उपयोग जो करते हैं। फिर आपसे ये यही हमने बोला कि ग्रेफाइट छूने में सॉपी या फिर हम बोल सकते हैं गैर ज्वलनशील होता है। गैर ज्वलनशील कहने का मतलब कि आसानी से जलता नहीं है। और हमने फिर बोला था कि यह हवा में 375 डिग्री सेल्सियस से नीचे ऑक्सीकृत नहीं होता है। यह सबसे व्यापक रूप में इस्तेमाल किए जाने वाला ठोस स्नेहक है। इसका उपयोग हम आंतरिक दहन इंजन, कच्चा लोहा, वायरिंग और एयर कंप्रेशन, रेलवे ट्रैक, जोड़ों और खाद्य पदार्थों के उपयोग में किया जाता है। इसका उपयोग पाउडर के रूप में या फिर हम बोल सकते हैं कि निलंबन के रूप में करते हैं। और फिर हमने बोला कि जब ग्रेफाइट को इसी जब ग्रेफाइट को तेल में फैलाया जाता है तो इसे ऑयल डक कहा जाता है। और जो आंतरिक दहन इंजन में बहुत उपयोगी होता है। यदि ग्रेफाइट को पानी में के साथ मिला दिया जाता है तो इसे हम एक्वाडक्ट के नाम से जाना जाता है और ग्रेफाइट को ग्रेफाइट ग्रीस बनाने के लिए ग्रीस के साथ भी मिलाया जाता है, जिसका उपयोग हम उच्च तापमान पर करते हैं। अब फिर उसी में जो आप सॉलिड लुब्रिकेंट्स पढ़ रहे थे उसी में एक एग्जांपल आपने मॉलिब्डेनम और डाइसल्फाइड्स पढ़ा हुआ था। तो अब देखिए आपसे ये बोला जा रहा है कि molybdenum disulphide it is a stable in air up to 400 degree Celsius. मैंने आपसे बोला था कि यह हवा में 400 डिग्री सेल्सियस तक स्थिर रहता है और it possesses very low calorific of chloro sorry it possesses very low coefficient of friction, माने इसमें घर्षण गुणांक बहुत क्या होता है, कम होता है। किसमें, मॉलिब्डेनम डाइसल्फाइड में। अब फिर यहाँ पे बोल रहे हैं कि when sprinkled इन जो है फॉर्म ऑफ फाइन पाउडर, मतलब कह रहे हैं कि जब इसको हम स्लाइडिंग सतहों पर मशीन पाउडर के रूप में हम क्या करते हैं, इसका इसको छिड़का जाता है। और फिर आपसे यहाँ पे बोला जा रहा है कि it fills low spots to form its जो है फिल्म, और यह अपनी फिल्म बनाने के लिए कम धब्बे भर देते हैं। अब हम फिर यहाँ पे बोल रहे हैं consequently it is used in machine working at high temperature, ये ऐसे मशीनों में यूज होता है जिसका टेम्परेचर बहुत हाई होता है। और फिर आपसे बोला जा रहा है कि at about 400 degree Celsius it can be used with, क्या बोल सकते हैं कि सॉल्वेंट आर इन ग्रीस। तो हमने अभी आप जो आपको जस्ट बोला कि नतीजन इसका उपयोग लगभग 400 डिग्री सेल्सियस के उच्च तापमान पर काम करने वाले मशीनों में किया जाता है। इसका उपयोग विलायक के साथ या ग्रीस के रूप में क्या किया जाता है, किया जाता है। तो आगे हम देखेंगे इसके क्लासिफिकेशन। फिर आपसे यहाँ पे बोला जा रहा है कि आपसे हमने बोला था टैल्क या फिर सोप स्टोन, तो अब जो है सोप स्टोन जो है आपके वो आपको कैसे बताओगे, it is naturally magnesium silicates mineral है ये। It is generally white in colour, ये जो है जनरली किस कलर में होते हैं, व्हाइट इन माने व्हाइट कलर में, सफेद कलर में पाए जाते हैं। और फिर बोल सकते हैं इट स्टिक्स माने चपक जाते हैं लाइक ग्रीस, ग्रीस की भांति, वेन जो है क्या touch. It is used as a lubricant alone or mixed with other substances. तो हमने ये बोला कि यह प्राकृतिक मैग्नीशियम सिलिकेट खनिज है, यह आमतौर पर सफेद रंग का होता है, छूने पर यह ग्रीस की तरह जो है क्या चिपक जाता है। यह अकेले स्नेहक के रूप में उपयोग किया जाता है या अन्य पदार्थों के साथ मिलाकर भी किया जाता है। अब जो उसमें आपने एक सॉलिड लुब्रिकेंट्स में एक और एग्जांपल देखा था, मिका अभ्रक जिसको हम बोलते हैं, it is a natural mineral to used as a lubricant, मतलब यह स्नेहक के रूप में उपयोग किए जाने वाला एक प्राकृतिक और खनिज जो है क्या उदाहरण है। तो इस तरीके से आपने इसको बताया। अब आगे जो आपका पार्ट है वो है आपका सेमी सॉलिड Lubricant, माने अर्ध और ठोस स्नेहक। सेमी सॉलिड लुब्रिकेंट्स में आप क्या बताओगे, तो आपसे ये बोला जा रहा है grease and vaselines are used as a semi solid lubricants. अब आपसे बोला जा रहा है grease constant consist of a soap disperse throughout liquid lubricating oil such as petroleum oil और जो है सिंथेटिक्स ऑयल। मतलब हमने ये बोला कि ग्रीस और वैसलीन का उपयोग अर्ध ठोस स्नेहक के रूप में किया जाता है। ग्रीस में एक साबुन होता है जो पेट्रोलियम तेल या फिर हम बोल सकते हैं कि सिंथेटिक तेल जैसे तरल स्नेहक तेलों में जो है क्या जा, क्या हो जाता है, फैला होता है। तो इस तरीके से आप इसको बता सकते हैं। Greases can be prepared by saponification of fats with alkalines like NaOH माने सोडियम हाइड्रोक्साइड और क्या है आपका calcium hydroxide followed by additions of hot lubricating oil. अब फिर यहाँ पे बोल सकते हैं आप greases have higher frictional resistance than oil, consequently grease support, आपसे क्या बोला जा रहा है, much heavier loads at low temperature. अब नेक्स्ट यहाँ पे आपसे ये बोला जा रहा है कि तेल को सोडियम हाइड्रोक्साइड या कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जैसे क्षार के साथ वसा के साबुनीकरण क्या कर सकते हैं, साबुनीकरण द्वारा तैयार किया जाता है। इसके बाद हम क्या करते हैं, गर्म स्नेहक तेलों के साथ इसको जोड़ा जाता है और फिर इस पे हम इसको मिलाकर इस तरीके से हम इस चीज को क्या कर सकते हैं, जान सकते हैं। अब देखिए ग्रीसेस, अब जो है आपको यहाँ पे ये हमने बोला कि स्नेहक तेल को जोड़ा जाता है और तेल की तुलना में ग्रीस में उच्च घर्षण प्रतिरोध होता है। नतीजन आपसे ये बोला जा रहा है ग्रीस कम गति पर जो है क्या माने हैवी लोड को सपोर्ट करता है। ये बड़ा माने इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब फिर आपसे ये बोला जा रहा है कि जो आपका ग्रीस है, grease are classified as under after, क्या हम बोल सकते हैं, आफ्टर द सोप माने साबुन की, after the soap used in their जो है क्या मैन्युफैक्चर। तो अब यहाँ पे बोला जा रहा है कि ग्रीस को उनके निर्माण में उपयोग किए जाने वाले साबुन के बाद निम्नानुसार वर्गीकृत किया जाता है। तो सबसे पहले आपसे बोला जा रहा है कि कैल्शियम बेस्ड ग्रीस, ठीक ना, जो कैल्शियम बेस्ड ग्रीस है माने कैल्शियम आधारित तेल है उसको आप कैसे बताओगे। फिर आपसे बोला जा रहा है कि लिथियम बेस्ड ग्रीस जो है, लिथियम आधारित तेल, उसको आप कैसे एक्सप्लेन करोगे। तो देखिए बोला जा रहा है grease are used where, grease का उपयोग कहां किया जाता है। तो आपको ये बोला जा रहा है कि oil can not remain in place because of high load. अब यहां देखिए कहा जा रहा है ग्रीस का उपयोग हम कहां पे कर सकते हैं, तो oil can not remain in place because of high loads, low speed and sudden jerks etcetera. For examples rail axles और क्या हम बोल सकते हैं बॉक्सेस। उच्च भार, कम गति और अचानक झटके आदि के कारण तेल जगहों पर नहीं रह सकते। उदाहरण के लिए हम बोल सकते हैं कि रेल एक्सिस बॉक्स। जैसे आप देखते हैं कि रेल जो है क्या होता है, हमेशा एक तरीके से क्या अचानक जो है झटके देते हैं। तो उस जगहों पे हमने ये बोला कि oil can not remain in place, कहां पे, जहां पे आपसे बोला जा रहा है कि हाई लोडेड ट्रेन कितने जो है लोडेड होती है, तो ये आपको ये बोला जा रहा है कि वहां पे हम इसका यूज करते हैं। तो high loaded speeds and sudden jerks etcetera, for example railway axle boxes पे इसके जो है यूजेज किए जाते हैं। फिर आपसे बोला जा रहा है कि सोडा बेस्ड ग्रीस, कुछ सोडा आधारित जो है तेल है। फिर आपसे बोला जा रहा है कि bearing need to be shielded against dust और जो है क्या मॉइस्चर। माने हम बोल रहे हैं कि वायरिंग को धूल या फिर नमी के खिलाफ सील करने की आवश्यक होती है। और फिर यहाँ पे बोलेंगे एक्सेल ग्रीस एक होता है। और फिर आपको यहाँ पे ये समझा रहे हैं हम कि वियरिंग द क्या बोल सकते हैं grease work at high temperature, माने वियरिंग और गियर उच्च तापमान पर काम करते हैं। और dripping or spurting of oil is undesirable for examples in machines used in prepare textile paper and what edible art क्या आर्टिकल्स। तेल का टपकना या फिर हम बोल सकते हैं कि उछलना आ, क्या है, अवांछनीय है। उदाहरण के लिए कपड़ा, कागज और खाद्य वस्तुओं को तैयार करने के लिए उपयोग आ, में भी किए जाने वाले में इसका हम उपयोग करते हैं। The the grease are used in railway axle box, और हम फिर बोल सकते हैं ट्रैक्टर्स, ट्रैक्टर्स और रोलर्स मशीन्स, और फिर हम क्या बोल सकते हैं कि वियरिंग्स एंड वायर रोप्स। तो हम जस्ट जस्ट बोले ग्रीस का उपयोग railway axle box, tractor, roller, machine, wiring are और जो है हम क्या बोल सकते हैं तार की रस्सियों में जो है इसका उपयोग किया जाता है। अब यहाँ पे फिर आप आगे बताओगे कि लिक्विड जो Lubricant था, लिक्विड Lubricant को आप कैसे एक्सप्लेन करोगे। अभी इसके पहले हमने सॉलिड Lubricant पढ़ा, फिर सेमी सॉलिड Lubricant के बारे में पढ़ा जिसमें हम ग्रीस को पढ़े। अब यहाँ पे आपका जो बात होगा वो लिक्विड Lubricant की हम बात करेंगे। तो लिक्विड Lubricant में आपके क्या हो जाएंगे, तो देखिए आपसे बोला जा रहा है कि lubricants oil are the most commonly used, जो आपका लिक्विड Lubricant है तो यही बोला जा रहा है कि लिक्विड या फिर हम बोल सकते हैं lubricating oil are the most commonly used lubricants. The main functions of liquid lubricants are as below. माने स्नेहक तेल सबसे अधिक इस्तेमाल किए जाने वाला स्नेहक है और तरल स्नेहक के मुख्य कार्य निम्नमत दिए गए हैं। वो कैसे हैं, तो सबसे पहले आपसे बोला जा रहा है कि they reduce frictions between two metallic surfaces, ये दो धातुओं सतहों के बीच घर्षण को कम करता है, सबसे पहली बात। और फिर दूसरा बोला जा रहा है कि they wear between the moving or sliding surface by providing a continuous fluid film in between जो है क्या देम, ये चलती या फिर स्लाइडिंग सतहों के बीच एक निरंतर तरल पदार्थ फिल्म प्रदान करती है, एक तरीके से एक लेयर का काम करता है। और फिर हम ये कह रहे हैं कि they act as a cooling medium, sealing agents and corrosion preventer, मतलब ये हम कह रहे हैं कि ये शीतलतन, मतलब ये कूलेंट कहने का क्या मतलब है, माने वो जो है उसको शीतल प्रदान करता है, माने ठंडक प्रदान करता है। ये शीतलतन माध्यम, सीलिंग एजेंट और सं, आ, क्या संक्षारण निवारक के रूप में जो है क्या होता है, काम किया जाता है। फिर यहाँ पे क्या बोलेंगे कि they reduce knocking by, knocking कहने का मतलब जो खड़खड़ाहट की मशीनों में आवाज आती है उसको जो है क्या करते हैं, इसी वजह से उसमें तेल लगाते हैं जिससे वो उस खड़खड़ाहट को क्या करे, वो कम कर दे या बंद कर दे। तो ये हम कह रहे हैं कि दे रिड्यूस नॉकिंग बाय जो है क्या Minimising jerks in the parts of machines, a good lubricant oil must possess the following characteristics. यह मशीन के हिस्सों में झटकों को कम करने और जैक को कम करता है। एक अच्छे स्नेहक तेल में निम्नलिखित निम्नलिखित विशेषताएं होनी चाहिए। वो निम्नलिखित विशेषताएं क्या है तो उसको हम आगे देखेंगे। देखिए कहा जा रहा है कि सबसे पहले उसके क्या होने चाहिए कि हाई मेल्टिंग, मेल्टिंग मैंने बोल दिया, हाई बॉइलिंग पॉइंट होना चाहिए लो प्रेशर पर। अब फिर दूसरा बोला जा रहा है कि इसकी फ्रीजिंग पॉइंट लो होनी चाहिए। और फिर हमने बोला कि एक्वेटिक विस्कोसिटी फॉर जो है क्या प्रॉपर इसको हमको सर्विस मिलना चाहिए। High oxidising sorry high oxidation resistance में होना चाहिए, नॉन कोरोसिव प्रॉपर्टीज में होना चाहिए, स्टेबिलिटी टू डिकम्पोजिशन ऑफ या एट ऑपरेटिंग टेम्परेचर पे होना चाहिए, हीट स्टेबिलिटी में होना चाहिए। तो ये जो है कुछ उसके फंक्शंस थे, इसको आपने देखा। अब lubricating oil are classified as under, वो जो है कैसे उसको आप क्लासिफाइड करोगे तो यहाँ पे देखिए बोला जा रहा है आपसे कि एनिमल्स एंड वेजिटेबल्स ऑयल, और फिर आपसे बोला जा रहा है मिनरल और पेट्रोलियम ऑयल और ब्लेंडेड ऑयल्स। अब यहाँ पे जो आपका एक और पार्ट था जो अभी क्लासिफिकेशंस में पढ़ रहे थे, एनिमल्स एंड वेजिटेबल्स ऑयल, तो इसको हम बोल सकते हैं these are also called fatty oils के नाम से जानते हैं। Vegetables oils are obtained from plant seeds, माने बीजों से, पौधों के बीजों से, जैसे सरसों हो गया, हाँ, उससे जो है आप क्या करते हो, उससे तेल बनाते हो ना, सरसों का तेल। तो <clears throat> आपसे ये बोला जा रहा है vegetables oil are obtained from plant seeds and animals oils are obtained from जो है एनिमल्स ऑर्गन्स। अब फिर बोले जा रहे हैं कि they possesses the properties of good oiliness due to, किसकी वजह से, which the oil sticks to the surface of machine part even under heavy load and high temperature. They are, या हम बोल सकते हैं कि they are not commonly used at present, क्या, बिकॉज। अब कैसे हमने बोला कि पशु और वनस्पति तेल, इन्हें हम जो है फैटी तेल के भी नाम से जानते हैं। वनस्पति तेल पौधों के बीज से प्राप्त किए जाते हैं, उसके बीज से, और फिर बोला जा रहा है और पशु तेल पशु मूल से प्राप्त किए जाते हैं। इनके पास अच्छी जो है क्या तैलीयपन माने ऑयलनेस, ये बोला जा रहा है का गुण होता है, और जिसके कारण ये तेल भारी तेल और जो है आपसे ये बोला जा रहा है उच्च तापमान के सतहों पर भी मशीन भागों की सतह पर चिपक जाते हैं, और ये आमतौर पर वर्तमान में उपयोग नहीं किए जाते हैं क्योंकि दे आर कॉस्टली, ये महंगे पड़ते हैं। हाँ, फिर आप क्या बोलेंगे, दे अंडरगोज ऑक्सीडाइजिंग इजीली, और ये आसानी से ऑक्सीकरण से गुजरते हैं। और फिर बोला जा रहा है कि they have some tendency to undergo hydrolysis, इनके पास जो है हाइड्रोलिसिस से गुजरने की जो है कुछ प्रवृत्तियां हैं। फिर हम बोल सकते हैं अब यहाँ पे जो आपके क्लासिफिकेशंस ऑफ Lubricant पढ़ रहे थे उसी में हम बात करेंगे मिनरल या फिर हम बोलेंगे पेट्रोलियम ऑयल। तो मिनरल्स एंड पेट्रोलियम ऑयल में देखिए क्या बोला जा रहा है, these are obtained by distillation of a petroleum. जब आप पेट्रोलियम का शोधन अभी करके आ रहे थे, पीछे पड़े हुए हैं, तो आपको डिफरेंट डिफरेंट सबस्टेंस मिले हुए थे, जिसमें आपने देखा था पेट्रोल मिला, डीजल मिला, केरोसिन ऑयल मिला, हाँ उसी में जो है आपने फिर देखा था ग्रीस आपको मिला था, या फिर हम बोल सकते हैं कि कुछ वैक्स मिले हुए थे, हम्म, या फिर कुछ टार कचरा टाइप का कुछ पार्ट मिला हुआ था। तो अब यही बोल रहे हैं हम कि they are obtained by distillation of petroleum, they hydrocarbon chain in petroleum oils varies from कहां से 12 टू 50 कार्बन एटम। दे या फिर हम बोल सकते हैं कि the oils having a shorter hydrocarbon chain have क्या lower viscosity than oils having longer hydrocarbon chain. माने इनकी जो हाइड्रोकार्बन का चेन है वो आप देखे थे कि कार्बन वन से लगाया कार्बन फोर्टी तक के जो है हाइड्रोकार्बन के पार्ट वहां पे आपने देखे हुए थे। तो आपको ये बोला जा रहा है कि they the oils having shorter hydrocarbon chains have lower what viscosity than oil having longer hydrocarbon chain. तो the petroleum oils are widely used as lubricants due to a following reason. ये पेट्रोलियम के आसवन द्वारा प्राप्त किए जाते हैं। पेट्रोलियम तेल में हाइड्रोकार्बन श्रृंखला 12 से लगाए 50 कार्बन परमाणुओं से भिन्न होती हैं। छोटी हाइड्रोकार्बन श्रृंखला वाले तेलों में लंबी हाइड्रोकार्बन श्रृंखला वाले तेलों की तुलना में हम क्या बोल रहे हैं कि कम चिपचिपाहट होती है। अब ये हम बोल रहे हैं कि निम्नलिखित कारणों से पेट्रोलियम तेलों का व्यापक रूप से स्नेहक के रूप में उपयोग किया जाता है। क्यों? क्योंकि ये सस्ते होते हैं, दे आर चीप. और फिर आपसे बोला जा रहा है they are available in abundance, ये ज्यादा मात्रा में पाया जाता है। और फिर हम बोल रहे हैं कि they are quite stable under conditions of operations, माने ये ऑपरेशन की शर्तों के तहत काफी स्थिर हैं। और फिर हम बोल रहे हैं आपसे the petroleum oil possesses poor oiliness as compare to animals and vegetables oil. This can be increased by adding high molecular weight compound such as oleic acid and stearic acid. तो अब जो है पशु और वनस्पति तेल की तुलना में पेट्रोलियम तेल में कम जो है क्या होते हैं, तेलीपन होते हैं। इसे हम जो है हम ओलिक एसिड या फिर स्टीयरिक एसिड और उच्च जो है अणुभार यौगिकों को जोड़कर जो है क्या कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। अब यहाँ पे फिर बोला जा रहा है कि डीवैक्सिंग एंड आपसे क्या बोला जा रहा है, सॉल्वेंट रिफाइनिंग ऑफ Lubricant, स्नेहक तेलों की डीवैक्सिंग और विलायक शोधन। अब जो है इसको आप कैसे बताओगे, तो अब यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि the liquid obtained by frictional distillation of a petroleum at about 300 degree Celsius is known as petroleum जो है क्या कैंट। अब आपसे ये बोला जा रहा है कि क्रूड लिक्विड माने कच्चा जो तेल होते हैं, तो crude liquids petroleum oil contains impurities such as, जिसमें बहुत सारी चीजें होती हैं, वैक्स और जो है क्या asphalt. It should be thoroughly fit before क्या बोल सकते हैं, using it due to the following reason. हमने आपको बोला कि लगभग 300 डिग्री सेल्सियस पर पेट्रोलियम के आंशिक आसवन द्वारा प्राप्त तरल को हम जो है पेट्रोलियम कैंट के रूप में जो है जाना जाता है। और फिर आपसे बोला जा रहा है कच्चे तरल पेट्रोलियम तेल में मोम और जो है क्या डामर जैसे अशुद्धियां होती हैं। निम्नलिखित कारणों से इसका उपयोग करने से पहले इसे अच्छी तरह से जांचना चाहिए कि कौन सा अच्छा है और कौन सा बेकार है। तो सबसे पहले बोला जा रहा है the wax present rises the pour point and makes the lubricating oil unfit for use at low temperature. मतलब हमने ये बोला कि मोम मौजूद पानी, देखिए बोला जा रहा है मोम मौजूद पानी के बिंदु को बढ़ाया बढ़ाता है और चिकनाई तेल को कम तापमान पर उपयोग के लिए क्या किया जाता है, किया जाता है। अब यहां पे फिर आपसे ये बोला जा रहा है कि जो आपका एसफॉल्ट है and other impurities undergoes decompositions at higher temperature causing what, carbon decompositions and sludge formations. माने हमने बोला कि डामर और अन्य अशुद्धियां उच्च तापमान पर अपघटन से क्या होती हैं, गुजरती हैं, जिससे कार्बन जमाव और कीचड़ का निर्माण जो है क्या होता है, होता है। अब यहाँ पे आपसे ये बोला जा रहा है flowing process are employed to remove the unwanted impurities. मतलब हमने आपको बोला कि अवांछित अशुद्धियों को दूर करने के लिए निम्नलिखित प्रक्रियाओं को नियोजित किया जाता है। वो कैसे है, तो वो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि आपसे ये बोला जा रहा है कि डीवैक्सिंग, तो डीवैक्सिंग में क्या होला, डीवैक्सिंग को जो है आप थोड़ा सा पढ़ेंगे क्योंकि ये आपसे पूछा जाता है, ये टर्म जो है थोड़ा क्या है माने इंपॉर्टेंट है। तो डीवैक्सिंग में आप ये बोल रहे हो कि general method of dewaxing of oil is based upon the relative insolubility of wax in what solvent at low temperature. मतलब हमने आपसे बोला डीवैक्सिंग तेल के डीवैक्सिंग की सामान्य विधि कम तापमान पर विलायक में मोम की सापेक्ष अघुलनशीलता पर क्या होती है, आधारित होती है। और फिर आप ये बोल रहे हैं कि the crude oil having wax is mixed with suitable solvent such as propane, tri chloro ethyl ethylene or a mixture of what benzenes and acetone. It is uh, refrigerated uh, so that the wax precipitates completely. The precipitated wax is uh, removed from the oil by uh, centrifugation, centrifuging, centrifugating by or passing the oil wax suspensions through a continuous filter. The solvent used uh, is uh, recovered from the oil by क्या डिस्टिलाइजेशन। मतलब अब यहाँ पे हम ये बोल रहे हैं कि मोम वाले कच्चे तेल को प्रोपेन और फिर हम बोल रहे हैं ट्राइक्लोरोएथिलीन या फिर बेंजीन और क्या हम बोल रहे हैं एसीटोन के मिश्रण जैसे उपयुक्त विलायक के साथ क्या करते हैं, उसको मिलाते हैं, मिलाया जाता है और इसे जो है हम इसे प्रतिशत किया जाता है ताकि मोम पूरी तरीके से, माने सबको जो है एक रेशियो में रखा जाता है, कुछ कुछ परसेंटेज में रखा जाता है ताकि जो है मोम पूरी तरीके से अवक्षेपित हो जाए। अवक्षेपित मोम को हम क्या बोल रहे हैं कि सेंट्रीफ्यूजिंग द्वारा या फिर निरंतर फिल्टर के माध्यम से तेल मोम निलंबन को क्या करते हैं, पारित करके तेल से हटा दिया जाता है। और इसके उपयोग किए गए, देखिए बोला उपयोग किए गए विलायक को आसवन द्वारा तेल से पुनः प्राप्त कर लिया जाता है। तो अब जो है एसिड रिफाइनिंग कैसे है, तो एसिड रिफाइनिंग को आप इस तरीके से बोल सकते हैं कि the dewaxing oil still contain some undesirable impurities such as naphthalene और क्या बोला जा रहा है आपके asphalt. On treating with concentrated sulfuric acid, some impurities dissolve in the acid and others are जो है क्या हम बोल सकते हैं converted into uh, tarry sludge. तो the sludge is removed by uh, filtrations. The excess of acid present in the filter is क्या न्यूट्रलाइज्ड बाय किसके through, neutralized by uh, adding NaOH to it. तो the oil is finally decolorized by passing fuller's earth which is maintains between कितना maintains between uh, 100 degree Celsius to 140 degree Celsius. अब यहाँ पे यही जो एसिड रिफाइनिंग है वो क्या आपको बता रहा है, तो डी वैक्सिंग ऑयल में अभी भी कुछ अवांछनीय, जैसे देखिए अभी आप वैक्सिंग पढ़े फिर उसका डी वैक्सिंग कर रहे हैं, तो आपको ये बोला जा रहा है कि डी वैक्सिंग में जो आपके ये बोले जा रहे हैं डी वैक्सिंग ऑयल में अभी भी कुछ क्या होती है, अवांछनीय अशुद्धियां होती हैं, जैसे कि नैप्थलीन और क्या डामर। और फिर हम बोल रहे हैं कंसंट्रेटेड H2SO4 के साथ ट्रीट करने पर कुछ अशुद्धियां एसिड में क्या हो जाती हैं, घुल जाती हैं और अन्य जो है ट्रेजी स्लैग में परिवर्तित हो जाती हैं। कीचड़ को आ, क्या निस्पंदन द्वारा हटा दिया जाता है और फिल्ट्रेट में मौजूद एसिड को अधिकता को उसमें जो है क्या सोडियम हाइड्रोक्साइड मिलाकर बेअसर कर दिया जाता है। तो ये जो है इसका हिंदी है, ठीक है। फिर उसके बाद आपको ये बोला जा रहा है कि तेल को अंततः हम क्या करते हैं, माने फुलर अर्थ से गुजार कर हम क्या बोल सकते हैं, एक तरीके से बदरंग किया जाता है, मतलब कलर कलराइज, एक तरीके बदरंग कहने का क्या मतलब है भाई, बदरंग का मतलब ये है कि आप जो है माने विदाउट कलर का, ठीक ना। तो ये जिसे हम जो है हंड्रेड से वन हंड्रेड डिग्री सेल्सियस के बीच जो है क्या कर सकते हैं, बना बनाया रखा जाता है। अब यहाँ पे फिर आपसे बोला जा रहा है सॉल्वेंट रिफाइनिंग। तो in this process the oil is mixed with suitable solvent in which impurities are highly solubles and oil in जो है immiscibles, such solvents are furfuryl.
हाँ nitrobenzenes is a mixture of propane and क्या किरोसोल आर जो है सल्फर डाइऑक्साइड एंड क्या बेंजीन। तो विलायक शोधन, इस प्रक्रिया में तेल को एक उपयुक्त विलायक के साथ मिलाया जाता है जिसमें अशुद्धियां अत्यधिक आ, क्या होती हैं, घुलनशील होती हैं, और तेल जिसमें हम बोल सकते हैं इमिसिबल होते हैं। ऐसे विलायक फ्लोरोपेबल, नाइट्रोबेंजीन, प्रोपेन और जो है हम बोल सकते हैं केरोसोल या फिर सल्फर डाइऑक्साइड और बेंजीन का मिश्रण है। अब आपसे ये बोला जा रहा है कि on allowing it to stand क्या हम बोल सकते हैं कि undisturb for some time the liquid separate into two layers, oil layer and solvent layer. जैसे क्या है कि ये आपको बोला जा रहा है कि जो सॉल्वेंट रिफाइनिंग है, जैसे सपोज that मान लो कुछ ऑयल और आप एक तरीके से बोलो वाटर को एक में मिक्स करोगे तो देखोगे कुछ टाइम के बाद वाटर का पार्ट अलग हो जाएगा, हा? और ऑयल ऑयल जो है आपके वो ऊपर हो जाएगा और जो आपका वाटर होगा वो नीचे हो, तो वो दो लेयरों में टूट जा रहा है, ठीक ना। तो उसी को हम सॉल्वेंट रिफाइनिंग में इसी तरीके का कुछ पार्ट करते हैं कि सिंपल माने एक प्रोसेस है जिसमें हम क्या कर रहे हैं कि ऑयल को मिक्स करते हैं सुटेबल सॉल्वेंट में, in which impurities are highly soluble and oil is immiscible, तो such solvents are preferable. Nitrobenzene is a mixture of a propane and क्या kerosene, sulphur dioxide and benzene, ठीक ना। तो on allowing it stand undisturbed for some times, माने उसको फिर कुछ टाइम के लिए छोड़ देते हैं मिलाकर, और फिर क्या हो जाता है, द लिक्विड सेपरेट, वो दोनों लिक्विड अलग अलग हो जाते हैं और जो हमको जरूरत होती है उसको हम ले लेते हैं और जो होता है बेकार उसको हम क्या कर देते हैं, बाहर हटा देते हैं। देखिए ये बोला जा रहा है कुछ समय के लिए अबाधित खड़े रहने में अनुमति देने पर तरल पदार्थ दो परतों माने तेल परत और जो है विलायक परत में जो है क्या हो जाता है, अलग हो जाता है। तो the oil layer is free from जो है इम्प्योरिटी, जो ऑयल लेयर होता है वो बिना क्या होता है, अशुद्धियों से मुक्त होता है, लेकिन इसमें कुछ जो है क्या विलायक होते हैं। तो अब जो है ये हम बोल रहे हैं कि द सॉल्वेंट लेयर कंटेन्स, अब जो है दो लेयर मिल रहा था, एक जो है आपको क्या ऑयल लेयर और दूसरा क्या सॉल्वेंट लेयर। तो जो सॉल्वेंट लेयर है, solvent layer contain, solvent layer contain dissolve impurity due to do किसकी वजह से, नेफ्थलीन, एस्फाल्ट एंड क्या resinous substance. On distillation of oil layer the solvent is recovered leaving behind the refined oil. Similarly, uh, on distill distillizing of क्या solvent layer, the solvent is recovered and residue containing different impurities is left behind. Solvent refining method has following क्या मेरिट्स। तो यही हमने बोला कि विलायक परत में नेफ्थलीन, डामर और राल युक्त पदार्थों के कारण घुलित अशुद्धियां होती हैं। तेल परत के आसवन पर विलायक परिष्कृत तेल को क्या करते हैं, पीछे छोड़ते हुए पुनर्प्राप्त किया जाता है। इसी तरह विलायक परत के आसवन पर हम क्या बोल सकते हैं कि विलायक को पुनर्प्राप्त किया जाता है और विभिन्न अशुद्धियां वाले अवशेषों को पोंछ क्या करते थे, छोड़ दिया जाता है और विलायक शोधन विधि में निम्नलिखित गुण होते हैं। दिस मेथड इज चीपर, ये जो है विधि बहुत सस्ता है। द रिमूव्स, हम बोल रहे हैं कि the removes asphalt impurities satisfactory, hence it reduce change to the, uh, sorry, hence it reduce uh, chance of uh, formations of carbon uh, deposited when the refined oil is used। तो इस तरीके से जो है ये आपके माने कुछ उसके क्या रहे क्लासिफिकेशंस रहे। अब यहाँ पे फिर आपको बोला जा रहा है कि it gives higher yield of refining, फिर हम बोल रहे हैं कि the refined product obtained so less changing in viscosity with temperature, ठीक ना। तो ये देखिए, ये जो चीजें अभी मैं बता रहा हूँ ये इतने डीप में जाने की जरूरत नहीं है, बशर्ते आपको ये चीजें यहाँ पे पीपीटी में है तो मैं आपको यहाँ पे क्या कर दे रहा हूँ, एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ, बात समझ रहे हो। तो इसमें जो माने मेन चीजें थी, क्लासिफिकेशन क्या था, क्लासिफिकेशन के जो आपने टाइप्स पढ़े वो सारी चीजें थी। ऐसा नहीं है कि ये सारी चीजें बेकार है, जिसमें जैसे दो तीन टर्म है, जैसे वैक्स क्या होता है, डी वैक्सिंग क्या होता है, वो सारी चीजें आपको थोड़ी बहुत आनी चाहिए, ठीक ना। तो अब यहाँ पे क्या है कि मेरिट्स एंड, देखिए बोला जा रहा है the merits of this method is, माने इस विधि के क्या अवगुण है। जो अभी आप यहाँ पे ये टेक्निक्स पढ़ रहे हो कौन सा, तो देखिए यही जो है अभी आप पढ़ रहे थे कि सॉल्वेंट जो रिफाइनिंग अभी प्रोसेस पढ़ रहे हैं, इस सॉल्वेंट रिफाइनिंग में आपके जो है क्या डीमेरिट्स है। तो अब जो है यहाँ पे आपसे ये बोला जा रहा है हम आपको कि it's give gives higher yield of refining oil, the refined products obtained so less change in viscosity with temperature. तो अब जो है the solvent refined oil is less resistance to क्या ऑक्सीडेशन, और फिर आप बोल रहे हैं विलायक प्रसंस्कृत तेल ऑक्सीकरण के कारण कम प्रतिरोध होता है। The refined oil has lower oiliness, माने इसमें जो है जो तेली तेल तेलीयपन होता है वो क्या होता है, कम होता है। और फिर हम बोल रहे हैं कि in order to improve these drawbacks it becomes necessary to add some additives to the solvent refined oils. मतलब हमने ये बोला कि इन कमियों को सुधारने के लिए विलायक प्रसंस्कृत तेलों में कुछ योजक माने कुछ ऐसे सॉल्वेंट जो है ऐड कर देते हैं जिससे वो क्या हो, जिसका जिसकी वजह से जिसमें जो तेलीय तेलीयपन है वो अच्छा से बना रहे। बात समझ रहे हैं? अब यहाँ पे क्या है बोला जा रहा है आपसे कि ब्लेंडेड ऑयल एक होता है। ब्लेंडेड ऑयल क्या होता है, जिसको हम मिश्रित तेल के नाम से जानते हैं। तो आपसे बोला जा रहा है कि कोई भी तेल सभी आधुनिक मशीनरी के लिए उपयुक्त स्नेहक नहीं है, माने कोई भी तेल किसी भी पार्ट में आप नहीं ऐड कर सकते। बात समझ रहे हैं? तो आपसे यही बोला जा रहा है, इसलिए पेट्रोलियम तेल के विशिष्ट गुणों को उचित मात्रा में वनस्पति तेलों और अन्य योजकों को मिलाकर बेहतर बनाया जाता है।
बात समझ रहे हैं? इसी, इसी वजह से जो है आपसे बोला जा रहा है कि पेट्रोलियम जो ऑयल होते हैं उसमें कुछ माने वेजिटेबल्स ऑयल्स भी जो है क्या ऐड करके उसको जो है हम क्या करते हैं, माने अच्छा बनाते हैं। तो ये कहा जा रहा है कि वनस्पति तेलों और अन्य योजकों को मिलाकर जो है क्या बेहतर बनाया जाता है। पेट्रोलियम तेल में वसा वसा युक्त तेलों को मिलाकर प्राप्त तेल मिश्रण को हम क्या बोलते हैं, मिश्रित तेल कहा जाता है, मतलब माने ब्लेंडेड ऑयल के नाम से जानते हैं। मिश्रित तेल में एक विशेष प्रकार की जो है क्या आ, एक विशेष प्रकार की मशीनरी के लिए आवश्यक स्नेह गुण वांछ वांछित है। मिश्रित तेलों की कम अस्थिरता के कारण ये अच्छे स्नेहकों के रूप में जो है क्या विकसित होते हैं। तो देखिए आपसे बोला जा रहा है कि no single oil is a suitable lubricant. देखिए यही बोला जा रहा है कि no single oil is a suitable lubricant for all the modern machineries. बात समझ रहे हैं? तो therefore typical properties of petroleum, देखिए बोला जा रहा है therefore typical properties of petroleum oil are improved by mixing to it appropriate quantity of vegetables oil and other, आपसे क्या बोला जा रहा है एडिटिव, माने वही जो योजक थे। तो अब आपसे ये बोला जा रहा है the oil mixture obtained by adding fatty oil in petroleum is called, उसी को क्या बोलते हैं, ब्लेंडेड ऑयल। पेट्रोलियम में ही क्या आप जो है वेजिटेबल ऑयल को मिलाओ। तो ये हम बोल रहे हैं कि द ब्लेंडेड ऑयल हैज जो है desired lubricating properties required for a particular type of a machinery. तो अब आपसे ये बोला जा रहा है due to low volatility of blended oil they develop as a good lubricant. मतलब आपसे ये बोला जा रहा है कि यही अभी जस्ट हमने बोला कि जो मिश्रित तेलों की कम अस्थिरता के कारण ये अच्छे स्नेहक के रूप में जो है क्या होते हैं, विकसित होते हैं। अब यहाँ पे कुछ आप अभी क्लासिफिकेशन से पढ़ रहे थे, अब उसमें आप जो है एक टाइप और पढ़ोगे सिंथेटिक Lubricant. जो सिंथेटिक Lubricant है वो कुछ केमिकल के बेसिस पे बनाए जाते हैं, वो किस तरीके से उसको हम यहाँ पे देखते हैं। तो देखिए आपसे क्या बोला जा रहा है कि petroleum based lubricating are used under extremely high temperature and chemical reactive atmosphere, क्या by adding specific additives, but some lubricants have been synthesized which alone can be used as under most uh, drastic conditions. So the lubricants which are uh, formed artificially by chemical reactions between क्या हम बोल सकते हैं different organic and inorganic compound are known as synthetic lubricant. Synthetic के नाम से ही आप जान रहे हैं कि जिसको माने जिसमें कुछ केमिकल वगैरह मिला के पेट्रोलियम आधारित स्नेहक का उपयोग विशिष्ट योजक जोड़कर अत्यधिक उच्च तापमान और रासायनिक रूप में प्रतिक्रियाशील वातावरण के तहत किया जाता है। लेकिन कुछ स्नेहक संश्लेषित माने जो वही सिंथेटिक माने ये कहा जा रहा है संश्लेषित किए गए हैं जो अकेले सबसे कठोर परिस्थितियों में उपयोग किए जाते हैं। स्नेहक जो विभिन्न कार्बन कार्बनिक और अकार्बनिक यौगिकों के बीच रासायनिक प्रतिक्रियाओं द्वारा कृत्रिम रूप से बनते हैं उसी को हम सिंथेटिक लुब्रिकेंट्स में के रूप में जानते हैं। तो आप यहाँ पे ये बता रहे हो कि the Characteristics of modern synthetic lubricants are as under, माने आधुनिक सिंथेटिक स्नेहक की विशिष्ट कुछ विशेषताएं हैं, वो कैसे हैं, तो दे आर नॉन इनफ्लेमेबल, और फिर बोला जा रहा है कि they have high flash point, they have high viscosity index, they are chemically stable और they have a high thermal stability at high operating temperature पे ये बात आपसे कही जा रही है। Following are some important synthetic lubricant, कुछ निम्नलिखित आप जो है विशेषताएं सिंथेटिक Lubricant के आप बता रहे हो वो कैसे है, तो वो आप देख रहे हैं कि आपसे यही बोला जा रहा है कि followings are some important synthetic lubricant. तो ये आपको बोला जा रहा है कि पॉलीमराइज्ड हाइड्रोकार्बन सच एज क्या पॉलीइथाइलिन और फिर क्या बोल सकते हैं पॉलीब्यूटाइलिन, और फिर यहाँ पे बोला जा रहा है polyglycol and related compound such as polythene, polythene glycol, और फिर आपसे बोला जा रहा है पॉलीग्लाई ग्लाइकोसाइड्स ईथर्स। तो ये कहा जा रहा है, हमने आपसे बोला पॉलीग्लाइकॉल्स एंड और संबंधित जो है यौगिक जैसे पॉलीथीन, पॉलीथीन ग्लाइकॉल, और हमने बोला पॉलीग्लाइसिडिल क्या ईथर, और फिर आप बोलेंगे organic amines and amides they can be used at 50 degree Celsius to 250 degree Celsius temperature. और फिर ये देखिए ये जो है कुछ क्या सिंथेटिक लुब्रिकेंट्स के जो है आ, तो देखिए आपसे ये कुछ महत्वपूर्ण जो इसके पॉइंट है वो आपको बताया जा रहा है। Silicones they are oxidised above कितने डिग्री सेल्सियस पे, 200 degree Celsius and undergo crackings at about 230 degree Celsius and they are not used as synthetic lubricants at high temperature. ये 200 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर ऑक्सीकृत होते हैं और लगभग 250 डिग्री सेल्सियस पर क्रैकिंग से गुजरते हैं, इसलिए ये उच्च तापमान पर क्या उच्च तापमान पर सिंथेटिक स्नेहक के रूप में उपयोग किए जान के उपयोग में के रूप में उपयोग में नहीं किए जाते हैं। Synthetic lubricants are used where petroleum lubricant can not be used. The important property of what synthetic lubricant is that they are not easily oxidized and other viscosity does not change considerable what with rise in temperature. तो इस तरीके से जो है ये चीजें आपको यहाँ पे एक्सप्लेन की गई। अब यहाँ पे आप क्या देखोगे कि सिंथेटिक स्नेहक का उपयोग किया जाता है जहां पेट्रोलियम स्नेहक का उपयोग नहीं किया जाता है। सिंथेटिक स्नेहक की महत्वपूर्ण विशेषताएं है यह है कि ये आसानी से ऑक्सीकृत नहीं होती हैं और तापमान में वृद्धि के साथ उनकी चिपचिपाहट में काफी बदलाव नहीं होता है। तो synthetic lubricants are used in atomics power plant, rocket motors, submarines and army jet engines में। तो ये कहा जा रहा है सिंथेटिक स्नेहक का उपयोग परमाणु ऊर्जा संयंत्रों, रॉकेट मोटर्स, पनडुब्बी और सेना के जेट इंजनों में किया जाता है। अब इसमें जो है एक और जो पॉइंट है वो आपका है कटिंग फ्लूइड। तो कटिंग फ्लूइड्स क्या होता है, तो any liquids or gases used to cool and lubricant a tool is called जो है क्या, कटिंग क्या फ्लूइड। तो oil, water are emulsions of oil in क्या बोला जा रहा है कि वाटर आर जो है commonly used as cutting fluid की तरह वहां पे काम कर रहा है। तो the cutting fluids are used for cutting, threading, sewing, sorry sewing, drillings and क्या turning of tools in the machine shop. तो हमने यही बोला किसी उपकरण को ठंडा करने और चिप-, चिपकाने करने के लिए उपयोग किए जाने वाले किसी भी तरल या फिर गैस को जो है हम क्या कटिंग फ्लूइड कर सकते हैं। तेल, पानी या फिर हम पानी में तेल का इमल्शन आमतौर पर तरल पदार्थ काटने के रूप में जो है क्या किया जाता है, किया जाता है। मशीन की दुकानों में, अ, काटने वाले तरल पदार्थों का उपयोग जैसे, अ, काटने, थ्रेडिंग, आरा और ड्रिलिंग और औजारों को मोड़ने के लिए जो है क्या ये कटिंग फ्लूइड का यूज किया जाता है। फिर यहाँ पे क्या देखोगे आप, आपसे ये बोला जा रहा है कि the main functions of the जो कटिंग फ्लूइड्स का मेन फंक्शंस है वो क्या है। तो आपको हम यही बोल रहे हैं कटिंग फ्लूइड्स के मुख्य कार-, कारक कुछ निम्न है। तो the tools, the, uh, cool, uh, the tools माने उपकरण को ठंडा करने के लिए, उपकरण को चिकनाई देने के लिए, ठंडा करने के साथ साथ उपकरण को चिकनाई देने के लिए, और फिर कहा जा रहा है सतहों को जंग से बचाने के लिए, और फिर कहा जा रहा है मशीनरी प्रक्रियाओं में जमा अवांछित सामग्री को क्या अलग करने के लिए इसका उपयोग हम करते हैं। फिर आपसे यहाँ पे बोला जा रहा है कि different cutting oils are used for cuttings of different metals. तो ये कह रहे हैं हम विभिन्न धातुओं की कटाई के लिए विभिन्न काटने वाले तेलों का उपयोग किया जाता है। अब यहाँ पे क्या बोलोगे आप, water is a water is a good cooling agents and cheap, it is used is high speed operatings where only cooling is required, but it does not have lubricating properties. Heavy oils are good lubricant but are not good coolants. Hence आपसे क्या बोला जा रहा है, water और heavy oil are not used alone as a क्या कटिंग ऑयल। तो अब यही हमने बोला कि पानी एक अच्छा जो है क्या है माने ठंडा करने के लिए क्या है एक तरीके एजेंट और सस्ता भी है। इसका उपयोग उच्च गति चालन में किए, माने यही बोला जा रहा है इस माने इसका जो उपयोग है वो उच्च गति संचालन में किया जाता है, जहां केवल माने शीतल शीतलन की आवश्यकता होती है, उसमें चिकनाई गुण नहीं है। भारी तेल अच्छे स्नेहक है लेकिन अच्छे जो है क्या है शीतलक नहीं है, माने वो आसानी से ठंडा प्रदान नहीं करते वाटर की तुलना में। इसलिए पानी या फिर भारी तेल का उपयोग अकेले जो है क्या बोला जा रहा है काटने वाले तेलों के रूप में नहीं किया जाता है। Emulsions are used where both as cooling agents and lubricating are required simultaneously. For क्या बोल सकते हैं this purpose oil in water emulsion is obtained by mixing small amounts of petroleum oil in water and then stabilizing it by adding our emulsifier such as soap, lard and sperm oil. और फिर हम क्या बोल रहे हैं तो, Tallow oils and castor oil treated with क्या H two S O four. तो इमल्सन का उपयोग किया जाता है जहां एक शीतलन एजेंट और एक स्नेहक दोनों की एक साथ आवश्यकता होती है। इस उद्देश्य के लिए पानी में पेट्रोलियम तेल की थोड़ी मात्रा को मिलाकर और फिर उसमें एच टू एस ओ फोर के साथ ट्रीट किया जाता है। साबुन, लार्ड तेल, शुक्राणु तेल और हम बोल सकते हैं कि पारी तेल या फिर कैस्टर तेल जैसे आप पाइसी पाइसी कारकों को जोड़कर इसे स्थित करके जो है तेल इन क्या वाटर इमल्सन प्राप्त किया जाता है। Cutting emulsions act as lubricant to reduce frictional heat and they provides medium for the transfers of heat produce. माने काटने वाले इमल्सन घर्षण उष्मा को कम करने के लिए स्नेहक के रूप में कार्य करते हैं और ये उत्पादित उष्मा के हस्तांतरण के लिए क्या है माध्यम प्रदान करते हैं। तो इस तरीके से ये जो है आपने उसके बताया। अब importance of additive compounds in lubricant, माने जो आपने अभी Lubricant आप जो स्नेहक पढ़ रहे हो उस स्नेहक में कुछ ऐसे आ, पदार्थ भी यूज करते हैं, कुछ ऐसे यौगिक भी हम कह सकते हैं कि यौगिक कहने का क्या मतलब है, कुछ ऐसे केमिकल भी मिलाते हैं जिसकी वजह से जो उसकी प्रॉपर्टीज है वो एक्सटेंड कर जाए, माने बढ़ जाए। तो importance of additive compound in lubricant में स्नेहक में योजक और यौगिकों का जो महत्व है उसको आप यहाँ पे क्या कर रहे हो, देख रहे हो। तो देखिए आपसे ये बोला जा रहा है कि the compound which are added to petroleum oil to make the oil more effective as a क्या Lubricant आर कॉल्ड, उसी को हम क्या बोलेंगे एडिटिव। इट देखिए बोला जा रहा है aromatic amines, phenolic compounds and salts of sulphonic acid etcetera act as a, वो किसकी तरह, वो एडिटिव कंपाउंड की तरह काम कर रहे हैं। तब फिर यहाँ पे बोल रहे हैं कि the performance of lubricating oil is enhanced by additives as under. तो हमने यही बोला यौगिक जो तेल को स्नेहक के रूप में अधिक प्रभावी बनाने के लिए पेट्रोलियम तेल में जोड़े जाते हैं उन्हें योजक कहा जाता है। सुगंधित अमाइंस और फिनोलिक यौगिक और आपसे बोला जा रहा है कि सल्फोनिक एसिड आदि के लवण योजक यौगिक के रूप में जो है क्या होते हैं, कार्य करते हैं। स्नेहक तेलों के प्रदर्शन को योजक द्वारा निम्नानुसार बढ़ाया जाता है। तो certain high molecular weight compounds like hexanols are viscosity index जो है क्या हम बोल सकते हैं कि इंप्रूवर्स, मतलब यही बोला जा रहा है हेक्सेनॉल जैसे कुछ उच्च आणविक भार यौगिक विस्कोसिटी इंडेक्स को इंप्रूव करता है। फिर आपसे ये बोला जा रहा है कंपाउंड्स लाइक जो है polystyrene having molecular masses between 300 to 3000 are added to act as thick, uh, क्या बोल सकते हैं thickener, they gives lubricating oil heavier क्या विस्कोसिटी। तो हमने बोला पॉलीस्टाइरीन जैसे यौगिक जिसमें आणविक द्रव्यमान 300 से लेके 3000 के बीच होता है, जो क्या है जो गाढ़ा करने के रूप में जो है क्या कार्य करने के लिए किया जाता है, ये चिकनाई के तेल को एक उच्च चिपचिपाहट देता है, माने चिपचिपाहट प्रदान करता है। फिर आपसे क्या बोला जा रहा है कि सबस्टेंसेस लाइक वेजिटेबल्स ऑयल, जिसमें हम वेजिटेबल्स ऑयल्स में बोल सकते हैं कोकोनट ऑयल या फिर क्या आपका आपका जो है वो custard oils and fatty acid likes जो है palmitic acid, stearic acid and जो है oleic acid increases oiliness of a lubricant. Such substances are called, इसी को हम क्या बोलते हैं, ऑयलनेस, क्या ऑयलनेस कैरियर के नाम से जानते हैं। तो ये जो है इस तरीके से हमने बताया कि वनस्पति तेल, जिसमें हमने नारियल तेल या फिर हम बोल सकते हैं अरांडी का तेल और फैटी एसिड जैसे पामिटिक एसिड और स्टीयरिक एसिड और फिर आपसे बोला जा रहा है ओलिक एसिड जैसे पदार्थ स्नेहक की जो तेलीयपन को बढ़ाता है और ऐसे पदार्थों को तेलीयता वाहक भी कहा जाता है। The substance like fatty esters and organic compound containing chlorine, sulphur and phosphorus compounds are high pressures additive, they work well under extreme pressure conditions, ठीक ना। फिर यहाँ पे आप क्या बोलोगे, कंपाउंड्स ऑफ फास्फोरस आर जो है हम बोल सकते हैं एंटीमनी सर्व्स एज करोजन क्या है ये प्रीवेंटर्स। फिर आप यहाँ पे बोल सकते हैं glycols and glycerols decreases foams forming, क्या आप बोल सकते हैं, एंड एक्ट जो है एंटी फॉर्मिंग एजेंट की तरह काम करता है। और फिर यहाँ पे इस तरीके से ये जो है जो भी आपकी ये कंपाउंड है बेसिकली यहाँ पे सब आपको दिए गए हैं। तो अब यहाँ पे क्या बताया जा रहा है कि एरोमेटिक फिनॉल्स या फिर ammonium sorry amino compounds act as a antioxidant such as compounds when added to, हम क्या बोल सकते हैं, lubricating oil treated oxidations of the oil. माने हमने बोला सुगंधित फिनोलिक या फिर हम बोल सकते हैं इस सुगंधित कहने का क्या मतलब है, एरोमेटिक का मतलब जो है यहाँ सुगंधित लिखा हुआ है, ठीक ना। तो ये कहा जा रहा है एरोमेटिक फिनोलिक्स या फिर अमीनो यौगिक एंटीऑक्सीडेंट के रूप में कार्य करता है। ऐसे यौगिक जब स्नेहक तेल में जो है क्या किए जाते हैं, जोड़े जाते हैं, तो तेल के जो ऑक्सीकरण को वो क्या कर देता है, जो ऑक्सीडाइजिंग कैपेसिटी होती है इनको ऐड करने से वो क्या कर देता है, कम कर देता है उसको, समझ रहे हैं। तो अब जो है यहाँ पे फिर क्या है आगे जो इसकी प्रॉपर्टीज है, आप ये बोल रहे हैं कि आ, आ, सोडियम सॉल्ट आर हम बोल सकते हैं आप sulphonic acid act as a emulsifier में उसका यूज करते हैं। फिनॉल्स एंड सर्टेन जो है condensation products of chlorinated wax with naphthalenes are used as क्या बोल सकते हैं, पुअर पॉइंट डिफ्रेसिंग एडिटिव्स। माने फिनॉल और नेफ्थलीन के साथ क्लोरीन युक्त मोम के कुछ संक्षेपण उत्पादों का उपयोग हम क्या बोल सकते हैं, पुअर पॉइंट डिफ्रेशंस एडिटिव्स के रूप में किया जाता है। तो इस तरीके से जो है जो आप माने लुब्रिकेंट्स में कुछ एडिटिव पार्ट जब ऐड कर रहे थे तो उसकी जो प्रॉपर्टीज थी Lubricant की उसको बढ़ाने के लिए, तो उसके जो है आपने कुछ फंक्शंस यहाँ पे देखे। अब यहाँ पे हम जो इंडस्ट्रियल एप्लीकेशंस है Lubricant का उसको यहाँ पे जानेंगे। तो इंडस्ट्रियल एप्लीकेशंस ऑफ Lubricant क्या है, तो यहाँ पे आप ये बताओगे कि lubricants are very useful in industrial field, some of the applications of lubricating oils are जो है फॉलो। तो अब यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि lubricants reduce the frictional resistance between the Two moving metallic surface in जो है क्या मशीन। मतलब यही हमने कहा कि स्नेहक, ये जो है आपसे बोला स्नेहक मशीनों में दो चलती धातु सतहों के बीच घर्षण प्रतिरोध को कम करता है और they minimise wear and tear in machines, ये मशीनों में टूट फूट को कम करता है। लुब्रिकेटिंग माने एक तरीके से आप यही कि स्नेहक का यूज इसी वजह से किया जा रहा है। They are help helpful to prevent जो है क्या लीकेज इन मशीन्स बाई क्या बोल सकते हैं एक्टिंग एज अ सील की तरह काम करता है। ये सील के रूप में कार्य करके मशीनों में रिसाव को रोकने के लिए में क्या है के लिए सहायक है। तो इस तरीके से इसको आप देख रहे हैं। फिर यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि the reduce और द एनर्जी लॉस इन क्या opposing the frictional resistance in machine as a result energy is saved due to decrease in the loss of energy. ये मशीनों में घर्षण प्रतिरोध का विरोध करने में ऊर्जा हानि को कम करता है, नतीजन ऊर्जा की हानि में कमी के कारण ऊर्जा की बचत होती है। फिर आप ये बता रहे हैं कि ये मशीन की दक्षता जो एफिशिएंसी होती है उसको भी बढ़ाता है, इसलिए मशीन के जीवन को ये क्या करता है माने लुब्रिकेट करने से उसकी लाइफ जो है इंक्रीज करती है। फिर कहा जा रहा है कि यह मशीन में ध्वनि कंपन और झटके को भी कम करता है, आप जान रहे हैं। फिर आपसे ये बोला जा रहा है ये वायरिंग और मशीनों के कुछ अन्य हिस्सों में तापमान को बढ़ाने नहीं देता है, नतीजन मशीनों के हिस्से बहुत अधिक जो है क्या गर्म नहीं होते हैं और जो है वो उसको टूटने फूटने से क्या कर लेता है, बचा लेता है। They do not allow the temperature to increase in wearing and other parts of the machine. और फिर आपसे बोला जा रहा है कि consequently the machine parts do not get heated too much and are saved from जो है क्या डैमेज, उसको डैमेज होने से बताता है। They keep they keep the machines clean by taking away with the scrap etcetera. ये मशीन को कबाड़ आदि के साथ ले जाकर साफ करता है, माने उसको एक तरीके से हम कह सकते हैं कि ठीक करता है। अब जो है ये आपका functions of lubricating in bearing, माने वेयरिंग में स्नेहक के जो कुछ कार्य हैं वो इस तरीके से हैं। क्या है तो the surface of bearing of machines are continuously lubricated so that they are not जो है चेंज ड्यू टू क्या हम बोल रहे हैं कि एक्सेसिव हीट डेवलप्ड, माने उसमें जो है ज्यादा ऊर्जा उत्पन्न होने नहीं देता है। तो the functions of lubricant used in bearings are as follow. तो यही हमने बोला कि मशीन के वायरिंगों की सतहों को लगातार चिकनाई दी जाती है ताकि वो अत्यधिक गर्म विकसित होने के कारण जो है उसको क्या करे, क्षतिग्रस्त न होने दे। वेयरिंग के उपयोग किए जाने वाले स्नेहक के कार्य कुछ इस प्रकार दिए गए हैं। तो सबसे पहला जो आपका कार्य है वो ये है कि हमने बोला कि the lubricant sticks to both the surface of the bearing, as a result the surface do not come in जो है क्या डायरेक्ट कांटेक्ट एंड जो है frictions between them in reduce. मतलब हमने ये बोला स्नेहक बियरिंग को दोनों सतहों पर चिपका चिपक जाता है, नतीजन सतहों के सीधे संपर्क में नहीं आता है और इनके बीच घर्षण कम हो जाता है। Due to decrease in friction there is no increase in temperature, consequently no loss of energy takes place and there is no wear in the metallic surface. मतलब हमने यही बोला घर्षण में कमी के कारण तापमान में कोई वृद्धि नहीं होती है, नतीजन ऊर्जा का कोई नुकसान नहीं होता है और आप ये बोल रहे हैं और धातु की सतहों में कोई घिसावट भी नहीं होती है। इस तरीके से आप ये बताएंगे by using lubricant Shocks absorptions by bearing takes place properly, माने स्नेहक का उपयोग करने में बेयरिंग द्वारा झटके का जो अवशोषण है वो ठीक हो जाता है। अब यहाँ पे ये बोल रहे हैं due to lubricants wearing remains surface and there क्या लाइफ बीइंग जो है क्या लॉन्गर। तो इस तरीके से जो है आप यहाँ पे क्या कर रहे हो, इसको जो है आप यहाँ पे बताए हो। तो अब यहाँ पे जो आपका ये पार्ट था माने Lubricant का क्लासिफिकेशन, वो लेक्चर का यहाँ पे Lubricant का पूरा जो हिस्सा था वो हमारा खत्म हुआ। तो देखिए Lubricant में बेसिकली आपको यही पढ़ना है कि लुब्रिकेंट्स होता क्या है, लुब्रिकेंट्स के बेसिकली काम क्या है, और फिर आपके जैसे इसमें वैक्सिंग क्या होता है, डी वैक्सिंग क्या होता है, कटिंग, जो अभी एक एक टर्म जो है जैसे आते रहे कुछ इंपॉर्टेंट, उन टर्म को जो है आपको देख लेना है, ठीक ना। तो ये चैप्टर जो है आपके लिए माने जो भी अभी इस चैप्टर को ये जो लॉन्ग माने इतना लेंदी हुआ, लेंदी होने का ये मतलब है कि आपको ये पॉइंट वाइज चीज़ें मैंने बता दी हुई हैं, तो इसमें से जो जो चीज़ें मेन है उसको आप जो है पढ़ लोगे, ठीक ना। और ऐसा नहीं है कि कुछ बहुत ही टफ है, जो भी चीज़ें आप अपने डेली लाइफ से कोरिलेट कर रहे हो वही सारी चीज़ें हैं, ठीक ना। तो आज के क्लास के आज के क्लास के लिए इतना ही। थैंक यू क्लास, मिलते हैं नेक्स्ट।